दोस्तों, जो RSCIT का Exam 31 जनवरी 2021 को हुआ था, उसके रिजल्ट की तैयारी अब यूनिवर्सिटी के द्वारा पूरी कर ली गई है। लेकिन अभी आपको उसका जो लिंक है यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो उसका ओरिजिनल लिंक है, ओरिजिनल वेबसाइट है वो कौन सी है और उसका जो लिंक है आपको कब से शो होना शुरू हो जाएगा और किस तरीके से आपको किसी टाइप के फेक लिंक से भी बचना होगा। तो दोस्तों, ये सब कुछ आज आपको मैं प्रैक्टिकली रूप से बताने वाला हूँ भी आप अपना ऑफिशियली वेबसाइट पर जाके रिजल्ट किस प्रकार देख सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर आपको इसी तरीके की स्टिक जानकारियाँ देते रहते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जो VMOU की यानी कि वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी की जो ऑफिशियली वेबसाइट है उसका लिंक हमें पता होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको लिंक पता नहीं है भी हम RCIT का रिजल्ट किस प्रकार हम देख सकते हैं, तो आपको मैं बताने वाला हूं। दोस्तों, आपको अपने मोबाइल के या डेस्कटॉप पीसी पे आपको गूगल क्रोम का ब्राउजर ओपन करना है और उसके बाद में इस URL पे जाके आपको सर्च करना है RSCIT result. जैसे आप RSCIT result पे सर्च करके इंटर प्रेस करोगे तो आपके सामने पहले ही ये ऑफिशियली इसकी वेबसाइट आ जाएगी rkcl.vmou.ac.in। दोस्तों, इसके अलावा आपको किसी अदर वेबसाइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इस पहले लिंक पे ही आपको वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी की लिंक पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको 11 फरवरी 2021 को शाम को 4 बजे के बाद में, जैसे अभी आप परीक्षा तिथि देख रहे हो यहाँ पे 6 दिसंबर 2020 आपको शो हो रहा है, तो यहाँ पर आपको 31 जनवरी 2021 शो होना शुरू हो जाएगा और उसके बाद में आगे इसके लिखा होगा व्यू रिजल्ट। तो अगर आपने 31 जनवरी वाला जो एग्जाम का रिजल्ट आपको देखना है तो यहाँ पे इस 31 जनवरी 2021 के जो यहाँ पे लिखा होगा उसके आगे व्यू रिजल्ट पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप व्यू रिजल्ट पर क्लिक करोगे तो सबसे पहले आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करोगे, यानी कि जिस जिले से आपने एग्जाम दिया है, और उसके बाद में आपको सिलेक्ट सर्चिंग ऑप्शन यानी कि अपना रिजल्ट सर्च करने के लिए दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, भी सर्च बाय रोल नंबर या search by name and date of birth. तो दोस्तों, सबसे इजी तरीका है भी आप अपने रोल नंबर के थ्रू इसको सर्च करें। तो आप रोल नंबर पे टिक करोगे तो यहाँ से आपसे पूछेगा इंटर रोल नंबर। तो दोस्तों, ये जो रोल नंबर है आपका, जो आपके पास परमिशन लेटर था उस परमिशन लेटर के ऊपर नेम ऑफ कैंडिडेट के ऊपर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, तो वो वहाँ से आप देख के इस पर इंटर प्रेस करेंगे और व्यू रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी कोटा के द्वारा एक तरीके की ये प्रोविजनल मार्कशीट शो होना शुरू हो जाएगा। तो इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा भी आपको टोटल मार्क्स कितने चाहिए थे, मिनिमम पास मार्क्स आपको कितने चाहिए थे और आपने कितने मार्क्स फाइनली एग्जाम में लिए हैं। आपका रिजल्ट पास हो या फेल हो तो आप ये सारी है जो इस प्रोविजनल मार्कशीट से देख सकते हो। दोस्तों इसके अलावा आपको किसी भी फेक लिंक पर क्लिक करने की जरूरत नहीं है और ये आपको 11 फरवरी को 11 फरवरी 2021 को शाम को 4 बजे के बाद ये शो होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना।